जो Chandigarh के अंदर कल की घटना हुई है सेक्टर 48 के अंदर, उस घटना ने आज दिखा दिया कि Chandigarh की पुलिस कल उस घटना को रोकने में नाकाम रही, जहां पे शहर का प्रथम नागरिक, शहर का Mayor एक प्रोग्राम में जाता है और वो प्रोग्राम भी क्या था कि उन मार्केट की कुछ समस्याएं थी, कुछ प्रॉब्लम थी, उनका सॉल्व किया, उनका हल कराया। इसलिए मार्केट के लोगों ने, मार्केट एसोसिएशन ने उनको सम्मान करने के लिए बुलाया हुआ था, जिसमें हमारे पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Sanjay Tandon भी गए थे और साथ में हमारे शहर के महापौर गए थे। वहाँ पर कुछ गुंडा तत्व, कुछ ये विरोधी पार्टियों के लोग किसानों का भेष बदल करके, किसान झंडा उठा करके, उसकी आड़ में आकर के भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Sanjay Tandon और प्रदेश यहाँ Chandigarh के Mayor के ऊपर लाठियों से, रॉड से, पत्थरों से हमला करते हैं और Chandigarh पुलिस वहाँ पे नाकाम रहती है। जबकि एक दिन पहले इन सबको पता था, वीडियोस वायरल हो गई थी कि वहाँ पर ये लोग इस तरह का कुछ करने वाले हैं, घेराव करने वाले हैं, इनके ऊपर अटैक करने वाले हैं, लेकिन Chandigarh पुलिस उसको रोकने में नाकामयाब रही। और उसके एवज में आज जब हमने BJP वालों ने ये आह्वान किया कि हम शांतिपूर्वक मार्च करेंगे गवर्नर हाउस की तरफ और गवर्नर साहब को ज्ञापन देने जाएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बंदोबस्त ऐसे किया गया है जहाँ पूरी तरफ फोर्स ही फोर्स, वज्र वाहन, ये पानी की जल तोपें, यहाँ पर वो आंसू गैस के गोले छोड़ने वाली गाड़ियाँ, इस तरीके का इंतज़ाम किया कि जैसे आगे से कोई, हम लोग कानून की पालना करने वाले लोग हैं, हम लोग शांतिप्रिय लोग हैं, लेकिन हमारे अगर घरों के ऊपर ही अटैक होने शुरू हो गए, हमारे अगर नेताओं के ऊपर इस तरह से लाठियाँ बरसनी शुरू हो गई, तो ये बिल्कुल जो शहर का माहौल है वो बिगड़ जाएगा।
जो कल अटैक हुआ है हमारे पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Sanjay Tandon जी पर और Mayor रविकांत शर्मा जी पर, मैं उसकी बड़े कड़वे शब्दों में निंदा करती हूँ, बड़े सख्त शब्दों में, क्योंकि ये नहीं होना चाहिए। और पुलिस को इस चीज़ की सूचना थी तो उनको उस तरह का इंतज़ाम करना चाहिए था शहर के लिए। और ये गलत हो रहा है जो भी हो रहा है शहर में, इससे ये लग रहा है कि कहीं आगे जाके कोई माहौल ख़राब ना हो जाए। तो मैं इसलिए एक विनती करती हूँ अपने शहर वासियों से कि वो अमन और शांति का माहौल बनाए रखें और जो उनको भड़का रहे हैं किसानों के रूप में, जो आ रहे हैं गुंडे, उनको भड़का रहे हैं, उनके बहकावे में मत आए।